हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे गेहूँ के आटे से गर्मा गर्म नाश्ता, जिसे खाने के बाद समोसा कचौरी तो भूल ही जाएँगे। तो चलिए फटाफट से शुरू कर लेते हैं। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। तो ये हमने एक बाउल ले लिया है। तो बाउल में हम क्या करेंगे, एक कप गेहूँ का आटा डाल लेंगे। तो आटे को अच्छी तरह से छान के ले लेंगे और उसके बाद बाउल में डाल देते हैं। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, स्वाद के अनुसार ही डालेंगे। और थोड़ा सा ये सफ़ेद वाले तिल जो होते हैं वो हम डाल रहे हैं, एक चम्मच, छोटा चम्मच है। और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल लेंगे और थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ कट करके डाल देंगे। उसके बाद थोड़ा सा ये तेल है, रिफाइंड ऑयल है, तो एक चम्मच ये डाल देते हैं। और थोड़ा सा हम अजवाइन ले लेंगे, तो अजवाइन को हाथ में ले लेंगे और इसे क्रश कर लेंगे। इससे आप, इससे इसका नाश्ते का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसे डाल देते हैं और नाश्ते को पचाने में भी अच्छा रहता है ये अजवाइन जो होता है, तो अजवाइन ज़रूर डाल दें। और उसके बाद इसे अच्छी तरह से मसल के, ताकि जितना भी हमने मसाले डाले हैं और आटा अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो आप चाहे तो इसे मैदे से भी बना सकते हैं, लेकिन आटा अच्छा होता है सेहत के लिए, तो इसलिए हम आटे से ही बनाएँगे। तो ये आप देखिए थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के और इसे हम गूंथ लेंगे। तो जैसे हम रोटी का, चपाती का डो बनाते हैं, बिल्कुल वैसे ही बना के तैयार कर दिया है। तो इसको 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। तो इधर हमने गैस में कढ़ाई रख दी है, कढ़ाई गर्म हो गई है। तो उसके बाद हम इसमें दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल लेंगे। आप चाहें तो इसे घी में भी बना सकते हैं। और थोड़ा सा गर्म होने पे हम इसमें जीरा डाल देंगे थोड़ा सा। और ये थोड़ा सा हम सौंफ डाल रहे हैं। सौंफ से हमारा जो नाश्ता है बहुत अच्छा टेस्ट आएगा नाश्ते में। थोड़ा सा हम एक चुटकी हींग डाल रहे हैं और इसको हल्का सा भून लेंगे, हल्का सा ही कलर चेंज करेंगे इसका। तो गैस को हम मीडियम पे ही रखेंगे, ज़्यादा जलाएंगे नहीं इसको। उसके बाद दो हरी मिर्ची हमने काट ली थी, वो डाल देंगे। और हल्का सा मिर्ची को भी हम भून लेते हैं, ज़्यादा नहीं भूनेंगे, हल्की सी ही भूनेंगे। तो ये हल्की सी मिर्ची भी हमने भून के तैयार कर दी है। उसके बाद दो मीडियम साइज़ के प्याज हमने बारीक काट लिए हैं। तो बारीक ही काटेंगे इसको, ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे। तो इसको भून लेते हैं, तो ज़्यादा भी नहीं भूनेंगे इसको भी। तो ऐसे ही हल्का सा भून के उसके बाद थोड़ी सी मसाले इसमें डाल देंगे। तो थोड़ा नमक डाल लेंगे, स्वाद के अनुसार ही डालेंगे। और थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डाल लेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल लेंगे और थोड़ा सा धनिया डाल लेंगे।
और ये अमचूर पाउडर है, ये डाल लेंगे। और ये थोड़ा सा गरम मसाला हम डाल देंगे और इसको सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे तो अच्छी तरह मसाले भी इसी में भुन जाएंगे और प्याज भी अच्छा सॉफ्ट हो जाएगा। तो ऐसे ही हम एक दो मिनट के लिए ऐसे ही भून लेंगे। हम गैस को हम लो पे कर देंगे। इसको गैस को अब हम बंद कर लेते हैं, भून लिया हमने तो दो मिनट के लिए इसे ढक के रख देंगे। उसके बाद हम ठंडा करने रख देंगे उस मसाले को। तो ये हमने एक मिक्सी का जार लिया है और ये हमने नमकीन ली है, जो आलू भुजिया आती है वो उसको ग्राइंड कर लिया हमने मोटा मोटा। और उसके बाद ये मसाला हमारा ठंडा हो गया है तो इसमें हम इसे डाल देंगे। तो ज़्यादा बारीक भी नहीं करेंगे हम इसको, नमकीन को। बहुत अच्छा टेस्ट आने वाला है हमारे नाश्ते में। उसके बाद थोड़ा सा हम धनिया की पत्तियाँ डाल लेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से, जो हमारा प्याज का नाश्ता है, प्याज है जो, और ये जो आलू भुजिया है वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो इसमें आपको आलू भी डालने की ज़रूरत नहीं है, आलू का मसाला भी बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत टेस्टी कचौरी टाइप की ही बन जाएंगी। तो आप कुछ भी इसे कह सकते हैं। तो इसे हम थोड़ा सा आटे को अच्छी तरह से मसल लेंगे। उसके बाद हम एक छोटी सी लोई ले लेंगे, ज़्यादा छोटी भी नहीं लेंगे, जितना हम रोटी के लिए लेते हैं बिल्कुल उतनी ही लोई लेंगे और इसे गोल करके बना लेंगे। और इसको हम ऐसे कटोरी की शेप दे देंगे। ज़्यादा हम नीचे से पतला नहीं करेंगे इसे, ऊपर ऊपर के जो इसके हिस्सा है उसको हम दबा लेंगे और ऐसे कटोरी बना लेंगे। और इसमें मसाला रख लेते हैं, तो एक चम्मच मसाला हम रख रहे हैं और इसको ऐसे करके हल्के हल्के इसे अंदर अंदर को करते रहेंगे मसाले को और इसे बंद कर देंगे ऐसे घुमा के और अच्छी तरह से दबा लेंगे ताकि ये खुले ना। जब तेल में हम इसे डालेंगे तो ताकि ये खुले ना, तो अच्छी तरह से दबा के इसे यहीं फोल्ड कर लें, यहीं दबा लें। और उसके बाद हल्की सी चपटी कर लेंगे ऐसे करके ताकि ये अच्छी तरह से बंद हो जाए। तो ये अब देखिए ऐसे ही हम सारी बना लेंगे। तो ये हमने बना के तैयार कर दी है। इधर हमने गैस में तेल गरम कर लिया है। तो तेल को ज़्यादा गरम तेल में नहीं हम इसे डालेंगे, थोड़ा ठंडा ही, मतलब हल्का गरम ही होना चाहिए ताकि ये अच्छी तरह से अंदर से भी सीख जाएंगी। और ये इसमें डाल लेते हैं पैन में सारी। तो एक ही बार में हमारा जो नाश्ता है एक ही बार में वो हो जाएगा, एक ही बार में सारा ही आ गया है। तो इसको ऐसे ही धीमी आंच पे ही हम बनाएंगे ताकि ये अंदर से भी अच्छे करारे बने। अगर हम ज़्यादा तेज़ करेंगे तो ये बाहर से एकदम से जल जाएंगी और अंदर से कच्चा रहेगा। आटे का है तो अंदर से आटा कच्चा रह जाएगा। तो ऐसे ही धीमी आंच में बनाएंगे और इसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा तेल डाल लेंगे।
ताकि ये दोनों साइड से अच्छी तरह सिक जाए। अब हम इसे पलट लेंगे तो हल्का हल्का कलर इसमें आने लग गया है। तो ऐसे ही हम दो चार बार इसे उलट पलट करके अच्छी करारी बना लेंगे। तो ये देखिए आप कितना अच्छा कलर इसमें आ गया है। तो ऐसे ही दो चार बार हमने उलट पलट कर दिया था बीच में और ये बन के तैयार हो गई है। अब हम इसे निकाल लेंगे और हल्का सा हम साइड में रोक लेंगे। जो भी एक्स्ट्रा तेल होगा तो उसको वो निकल जाएगा कढ़ाई में ही। तो बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है ये, आप ज़रूर बनाएं। बच्चों को अगर खाना हो तो घर का बना हुआ अच्छा रहता है सेहत के लिए भी, तो आप ज़रूर बनाएं। तो ये आप देखिए बना के हमने बिल्कुल तैयार कर दिया है। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। तो ये हम तोड़ के दिखा रहे हैं आपको। तो ये आप देखिए कितने करारे हैं बाहर से और अंदर से कितना टेस्टी लग रहा है ये मसाला भी देखने में। तो आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें। Thank you.